गुड मॉर्निंग थर्ड क्लास बेटा, हम लोगों ने हिंदी रीडर में पार्ट दस और पार्ट ग्यारह पढ़ लिया था। तो लाइव क्लास के टाइम पर हम लोगों ने पढ़ तो लिया था पार्ट। अभी इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसके शब्दार्थ करवा दूँगी और जो भी इसका लिखित भाग है वो मैं आपको बता दूँगी जो आप लोगों को अपने नोटबुक में कंप्लीट करना है। ठीक है? तो जो पार्ट दस था हमारा वो कोयल के ऊपर था। तो ये चैप्टर हमने पढ़ा था तो पहले हम इसके वर्ड मीनिंग और लिखित भाग को डिस्कस करेंगे। देखो, फ़र्स्ट शब्दार्थ क्या है? नए। नए मतलब हरे भरे। तो हमने पढ़ा था कि जब नए पेड़ पौधे आते हैं, यानी जब हरे भरे पेड़ पौधे हो जाते हैं, तब उनमें बहुत से फूल लग जाते हैं। तो ये हमने पढ़ा था। महकना यानी सुगंध फैलाना, बहका, बहकना यानी कि मस्त हो जाना, धुन यानी अपनी मस्ती में, ठीक है? अमराई यानी आम के पेड़, और स्वर मतलब स्वर मतलब क्या होता है? आवाज़, ठीक है? तो ये तो इसके शब्दार्थ हैं जो आप करेंगे। अब लिखित भाग देखते हैं। कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए। अब देखो यहाँ पे कविता हमें आधी आधी दी गई है, हमें उसे पूरी करनी है। तो हमने लिखा, तब अपनी ही धुन में ऐठी, अमराई में छुप कर बैठी, मीठे स्वर में जो गाती है वो ही कोयल कहलाती है। तो ये हमने जब पाठ पढ़ा था तो इसका मीनिंग मैंने आपको समझा दिया था, तो यहाँ पर हमने उसको पूरा कर दिया। फिर है सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। फ़र्स्ट क्वेश्चन पूछा है, फल फूलों से लदकर पेड़ पौधे कैसे हो जाते हैं? तो पेड़ पौधे नए हो जाते हैं, हरे भरे हो जाते हैं, ठीक है। तो इसमें आप नए भी लिख सकते हैं, हरे भरे भी लिख सकते हैं। मैंने नए टिक किया है, अगर आप हरे भरे भी टिक करेंगे तो वो गलत नहीं होगा, ठीक है। हवा किससे महकने लगती है? तो हवा फूलों से महकने लगती है, है ना, क्योंकि फूलों में से खुशबू आती है तो हवा महकने लगती है। अमरई किसे कहते हैं? तो हमने पढ़ा है अमरई आम के पेड़ को कहते हैं, तो हमने आम के पेड़ को टिक कर दिया। नेक्स्ट है, ये देखिए, बागों में कौन सी चिड़िया मीठे स्वर में गाती है? तो हमें पता है कौन गाती है, कोयल गाती है। फिर यहाँ पे हमने रिक्त स्थान की पूर्ति की थी, फिलिंग द ब्लैंक्स किया था। जब डैश नए हो जाते हैं तो हमने पढ़ा था जब पेड़ नए हो जाते हैं। हर डैश बहकने लगती है, तो हर डैश क्या, हर दिशा बहकने लगती है। डैश में छुप कर बैठी, किसमें छुप कर बैठी? अमरई में, आम के पेड़ में छुप कर बैठी। डैश कोयल कहलाती है, वह ही कोयल कहलाती है। तुम भी डैश बोली बोलो, कैसी बोली बोलो? मीठी बोली बोलो। तो ये हमने यहाँ लिख दिया। फिर प्रश्न उत्तर देखिए, कोयल प्राय कहाँ छुप कर बैठती है? नॉर्मली कोयल कहाँ छुप कर बैठती है? तो हमने पढ़ा था आम के पेड़ में, अमरई में, तो हमने लिख दिया इसका आंसर अमराई में। फिर है, पेड़ किससे लद जाते हैं? तो फूल, फल फूलों से लद जाते हैं। महकने से आप क्या समझते हैं? तो महकने का अर्थ होता है सुगंध फैलाना, ठीक है, खुशबू फैलाना। हम, हमें कैसी बोली बोलनी चाहिए? हमें मीठी बोली बोलनी चाहिए, तो हमने ये आंसर कर लिया। तो एक तो हमने पढ़ा था पार्ट दस और फिर हमने पढ़ा था बीरबल की खिचड़ी वाला पार्ट, पार्ट ग्यारह।
ठीक है, अब इसके शब्दार्थ देखते हैं। इसमें हमने पढ़ा था जो बीरबल है वो हाजिर जवाबी था, है ना? तो हाजिर जवाबी मतलब जो तुरंत आंसर देता हो, तुरंत उत्तर दे देता हो, कुछ भी बोलो तुरंत आंसर कर देगा, तो वो होता है हाजिर जवाबी। ठंड मतलब सर्दी, आप लोग जानते ही हैं। अशरफियाँ यानी मैंने बताया था आपको सोने के सिक्के को कहते हैं। विनती मतलब प्रार्थना करना। हांडी मतलब क्या होता है? जिस बर्तन में हम खाना बनाते हैं उसे हम हांडी कहते हैं। न्यायप्रिय यानी कि जो किसी के साथ अन्याय नहीं होने देता, यानी सबके साथ इंसाफ करता है, सही को सही, गलत को गलत। आश्चर्य मतलब अचंभा होना। पुरस्कार यानी इनाम। चिराग मतलब दीपक। और तुरंत मतलब शीघ्र ही, यानी कि जैसे ही कोई चीज बोला जाए वैसे ही वो काम हो जाए तो हम कहते हैं तुरंत। फिर देखिए यहाँ पर हमने लिखा है बॉक्स में सही शब्द चुनकर रिक्त स्थान भरिए। तो रिक्त स्थान में क्या भरा हमने? ब्राह्मण डैश के लोभ में पानी में खड़ा रहा। किस लोभ में खड़ा रहा था? क्या सोचा था वो कि मैं अगर पानी में खड़ा रहूँगा तो मुझे क्या मिलेगा? पुरस्कार मिलेगा। तो इसलिए हमने यहाँ लिखा पुरस्कार। सेकंड है महल में रात भर डैश जलता रहता था। क्या जलता रहता था महल में? दीपक जलता रहता था। ब्राह्मण का मुँह डैश गया, तो ब्राह्मण का मुँह क्या हो गया था? उतर गया था। बीरबल को बादशाह का अन्यायपूर्ण डैश अच्छा नहीं लगा, तो बीरबल को बादशाह का अन्यायपूर्ण व्यवहार अच्छा नहीं लगा। हांडी में डैश पक रही थी। हांडी में क्या पक रही थी? हमने पढ़ा था चैप्टर में, हांडी में खिचड़ी पक रही थी। फिर देखिए टिक द करेक्ट आंसर है। बीरबल का स्वभाव कैसा था? तो बीरबल का स्वभाव दयालु था। गरीब ब्राह्मण को किसकी आवश्यकता थी? वो जो गरीब ब्राह्मण आया था राजा के पास, उसको धन की आवश्यकता थी, पैसों की आवश्यकता थी। महल में रात भर क्या जलता रहता था? दीपक जलता रहता था। बादशाह ने अंत में सौ अशरफियाँ किसे दी थी? लास्ट में किसको दी थी? तो उस ब्राह्मण को दे दी थी, जो नदी में खड़ा था ना पूरी रात, उसको दे दी थी। बीरबल अपने किस बात के लिए प्रसिद्ध थे? ये प्रश्न उत्तर आ गया। तो बीरबल किस बात के लिए प्रसिद्ध थे? एक तो हाजिर जवाबी के लिए, क्योंकि वो तुरंत उत्तर दे देते थे, और न्याय के लिए कि वो हमेशा सबके साथ इंसाफ करते थे। सेकंड है, बादशाह ने क्या कहकर ब्राह्मण को इनाम नहीं दिया? तो बादशाह ने जो वो ब्राह्मण आए थे उसको क्या कहा था? बेईमान कहा था कि तुमने बेईमानी की है। तो बादशाह ने बेईमान कहकर ब्राह्मण को इनाम नहीं दिया था। फिर अकबर बीरबल को देखने क्यों गए थे? तो बीरबल ऐसा क्या कर रहे हैं कि खिचड़ी पक नहीं रही, यही देखने के लिए जो अकबर थे वो बीरबल के पास गए थे। बीरबल ने खिचड़ी के बारे में क्या कहा था? बीरबल ने कहा था कि जब महल के चिराग से ब्राह्मण को गर्मी मिल सकती है तो दूर से चूल्हे की आग से खिचड़ी भी पक सकती है, है ना। तो अकबर को समझाने के लिए बीरबल ने ये पूरी रचना की थी। उन्होंने, उनको अच्छा नहीं लगा था कि ब्राह्मण को बेईमान कहा गया। तब बीरबल ने क्या किया था? बीरबल ने एक कहानी रची। उन्होंने कहा कि भाई खिचड़ी पक नहीं रही है, इसलिए वो दरबार में नहीं जाते थे। तो फिर अकबर आके देखे कि ऐसी कौन सी खिचड़ी जो पक नहीं रही। तो उन्होंने देखा कि हांडी तो इतनी ऊपर है और आग इतनी नीचे है है ना? तब अकबर ने बीरबल को कहा कि जब आग इतनी नीचे है तो खिचड़ी कैसे पकेगी? तब बीरबल ने क्या कहा था कि जैसा कि आपने ब्राह्मण को कहा था कि दीपक महल में जल रहा था लेकिन उसको गर्मी मिल रही थी तो ठीक उसी तरह मेरी खिचड़ी भी पक जाएगी। तो फिर अकबर को अपनी गलती समझ में आ गई थी तो लास्ट में उन्होंने ब्राह्मण को सौ अशरफियाँ दे दी थी, सौ सोने के सिक्के दे दिए थे। तो ये पूरी कहानी थी। तो अब ये जो मैंने आपको बताया है दोनों चैप्टर में, पार्ट दस का भी और पार्ट ग्यारह का भी, ये दोनों काम आप अपने नोटबुक में करेंगे, शब्दार्थ भी करेंगे, प्रश्न उत्तर जो भी दिया गया है लिखित भाग में वो पूरा आपको अपने नोटबुक में कंप्लीट करना है। अगर इन दोनों चैप्टर से रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं जब हमारी हिंदी की लाइव क्लास होगी तब। तो मिलेंगे फिर हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में। Till then do complete your homework and take good care of yourself. Bye bye.